हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, वीडियो में हम optical isomerism in coordination compound पे जो क्वेश्चन आते हैं उस पर एक शॉर्टकट देखेंगे, एक ट्रिक देखेंगे। सो, बहुत बार गाइस optical isomerism के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कुछ कंपाउंड्स दे दिए जाएंगे आपको और आपसे ये पूछा जाएगा इनमें से कौन से वे कॉम्प्लेक्सेस हैं जो कि optical isomerism शो करेंगे या नहीं करेंगे। ये हालांकि क्वेश्चंस आसान होते हैं लेकिन इस पे काफी हम टाइम वेस्ट कर देते हैं बहुत बार। तो मैं आपको एक ऐसा एक मेथड बताऊंगा। इनफैक्ट एक आ, मैंने चीज़ों को कंसाइज करके शॉर्टकट्स की तरह एक टेम्पलेट बनाने की कोशिश की है ताकि उसे देख के आप आसानी से क्वेश्चन सोल्व कर सकें। सो optical isomerism जब आपका जो कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्सेस है, सबसे पहले आप ये ध्यान रखें, अगर कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है तो हमेशा M A B C D type का जो कॉम्प्लेक्स होगा वो ही शो करेगा, यानी जो ये चारों के चारों वैलेंसीज हैं ये डिफरेंट होनी चाहिए, राइट। लेकिन जब C N equals to six हो जाता है उस केस में ही ज्यादातर हमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सी एन अगर सिक्स है तो आप उसमें ये याद रखिए कि जो ये पांच तरह के कंपाउंड्स हैं ये इसी टाइप के जो कॉम्प्लेक्सेस हैं वे optical isomerism शो कर सकते हैं। या एम आपका एक सेंट्रल मेटल है सभी में और ये सब के सब लीगेंड्स हैं। इसमें अगर डिफरेंट है सारे के सारे छह की छह वैलेंसीज, इसमें दो सेम है और चार डिफरेंट है एंड सो ऑन। एक तो ये हो गया, पांच इस तरह के शो कर सकते हैं। और अगर हमारे किसी कॉम्प्लेक्स में at least at least one bidentate ligand है, राइट, अगर या तो ये पांच केसेस हो, इनको याद करने का मैं अभी आपको एक मेथड बताऊंगा, बहुत ही आसानी से याद कर लेंगे आप। और या at least one bidentate ligand हो और जो हमारा वो बाइडेंटेट लिगेंड वाला केस है तो उसमें हमेशा सिस फॉर्म होनी चाहिए, ठीक है। यानी ट्रांस वाला अगर आपका कंपाउंड है, कॉम्प्लेक्स है, अभी हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे उसमें आपको समझ में आ जाएगा, तो उसमें नहीं होगा, ठीक है। इस, ये समझ में आ गया आपको। नाउ देखिए इस ऑर्डर को याद कैसे करेंगे आप, ये देखिए जो इन सब के A B C D F के यहाँ पे जो सबस्क्रिप्ट में लिखा है, जैसे one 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 one, यानी एक एक है, इधर टू है, इधर सबके एक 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 है, इधर थ्री है, यहाँ वन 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 है, यहाँ टू टू, यहाँ वन वन और यहाँ टू टू, इस टाइप के ये लिखे हैं, राइट। सो इसको अगर आपको एक बार याद कर ले, कोई मेथड हो जाए तो आपको बहुत आसान हो जाएगा। देखिए सबसे पहले अगर छह की छह डिफरेंट हैं तो यानी one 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 one, समझ में आपको, ये छह की छह डिफरेंट क्या दिखा रहा है कि छह की छह आपके डिफरेंट थे। नाउ अब क्या करें, इसमें दो केस बनेंगे, एक केस में इसको ऐड कर लीजिए और दूसरे केस में इन तीन को ऐड कर लीजिए। अगर इन दोनों को ऐड करते हैं आप तो आप देखेंगे कि यानी टू इन दोनों को ऐड करके टू बन गया और यहाँ चार सिंगल वैलेंसीज बच गई। सिमिलरली अगर तीन ऐड करते हैं यानी थ्री, ये three one plus one plus one और यहाँ तीन बच गए, तो यानी वन वन वन। अब तीन वाले में तो यहीं रुक जाइए, अब दो वाले में आगे बढ़ेंगे। ये दो ऐड करे थे और ये चार छोड़ दिए थे। अब क्या करें, ये दो सिंपल ऐड तो उतार लिए, अब इन दो को ऐड कर लें, टू वन वन। सिमिलरली ये अगले स्टेप में ये दोनों लिख ले और इन दोनों को ऐड कर दिए टू। समझ में आ गया? तो आपके पांचों के पांचों जो केसेस हैं वो बन गए वन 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 वन, यानी M A B C D E F, M A two B C D E, M A three B C D, M A two B two C D, M A two B two C two, सबके बन गए। तो कैसे होगा देखिए, चार ये आपने सिंपल छह लाइन ड्रॉ करी, दो को ऐड करा, इससे लिख लिया, तीन को ऐड करा, इसलिए लिख लिया, बाकी में अगले स्टेप में इनको ऐड करें, अगले स्टेप में इसको ऐड करें। Now guys ये इजी हो गया होगा आपको I hope. और जब हम क्वेश्चन करेंगे ना तो आपको चुटकियों में सोल्व कर लेंगे। इनको अगर मैच कर रहा है कोई आपका कंपाउंड तो वो optical isomerism शो करेगा, नहीं तो नहीं। बहुत स्टूडेंट्स को हो सकता है ये थोड़ा सा अजीब मेथड लग रहा हो, लेकिन गाइस जिनको दिक्कत होती है optical isomerism के क्वेश्चंस में, उनके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकता है। Now bidentate ligand जैसे मैंने आपको बताया था, बाइडेंटेट लिगेंड एग्जांपल जैसे आपका ई एन हो जाता है, इथाइलिन डाइअमाइन या ऑक्सलेट ओ एक्स वाला, ये जो कॉमन एग्जाम्पल्स होते हैं, और भी होते हैं, लेकिन बाइडेंटेट लिगेंड में आपको ये ज्यादातर इनमें ये रिपीट होते दिखते हैं, और भी आपको पता होगा, राइट। सो देखिए अब जब हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इन चीजों का, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन 2016 जेई के मेंस में आया था। इसमें पूछा है कि which of the following complexes show optical isomerism. अब देखिए इसमें पहला मैंने देखा सिस है, ठीक है, और ये है ट्रांस। मैंने ट्रांस देखते ही लाइन काट दी, ये नहीं हो सकता, ठीक है। अभी आपको बताया था सिस सिस फॉर्म ही शो करेगा। नाउ अब क्या हमें क्या देखना है, ये जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है इसके अंदर M A two B two इस तरह से होते हैं, राइट। सो अब देखिए कोऑर्डिनेशन स्फीयर यानी जो ब्रैकेट्स के अंदर है इनकी ही वैल्यूज को देखनी है। इसमें ई एन ये क्या है, एक बाइडेंटेट लिगेंड है, और ई एन टू क्या हो गया, दो बाइडेंटेट लिगेंड लगे हुए हैं। तो इसका मतलब मैंने क्या कहा था, अगर सिस फॉर्म है और एटलीस्ट वन बाइडेंटेट लिगेंड है तो वो optical isomerism शो करेगा। आंख बंद करके टिक लगा दें, मुझे देखना ही नहीं है, सोचना ही नहीं है। ये ट्रांस था, हालांकि दो बाइडेंटेट लिगेंड है लेकिन ट्रांस फॉर्म है इसलिए नहीं शो कर रहा। अब ये देखिए ये क्या है, M A four B two type का कंपाउंड है, क्या ये शो करता है? नहीं शो करता। क्यों? देखिए एक दो तीन चार पाँच छह, इन दोनों को ऐड करो two one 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 two, इन दोनों को ऐड करो टू टू वन वन, इन दोनों को ऐड करो टू टू टू, और दूसरा क्या था, इस तीन को ऐड करने बाद थ्री एक दो तीन, ये इस टाइप के कंपाउंड्स ही शो कर सकते हैं optical isomerism. एक दो तीन चार पांच, क्या किसी को मैच कर रहा है ये? ये क्या हो गया, फोर टू टाइप का हो गया, नहीं मैच कर रहा, तो यानी ये नहीं शो कर रहा। सिमिलरली सेम केसेस के साथ है, ये थ्री और थ्री टाइप का कंपाउंड है। I hope guys आपको समझ में आया होगा, ये मैं इन और इसको देख रहा हूँ, राइट। सो ये भी नहीं शो कर रहा, तो ये डायरेक्ट हो गया। अब देखिए गाइज आपको डायग्राम बनाने की कोशिश नहीं करनी पड़ी, कुछ नहीं करना पड़ा, आसानी से हो गया, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following complex species is not expected to exhibit optical isomerism। इसमें हमें वो बताना है वे कॉम्प्लेक्स जो कि ऑप्टिकली इनएक्टिव होंगे। सो, अगर आप पहले को देखेंगे तो एटलीस्ट एक बाइडेंटेट लिगेंड है तो वो शो करेगा, तो इसमें तीन है तो ये ऑप्टिकली एक्टिव है, तो यानी ये हमारा करेक्ट आंसर नहीं है क्योंकि इसमें जो नहीं है वो बताना है। सिमिलरली इससे पहले मैं भी इनको इसको डिस्कस करता हूँ। अगर इसको देखेंगे आप, इसमें M A three B three type का कंपाउंड हो गया, यानी थ्री थ्री टाइप का, क्या ये शो करेगा? देख लेते हैं जल्दी जल्दी। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, इनको ऐड करो टू, एक दो तीन चार टू, इनको ऐड करो टू वन वन, इसको ऐड करो टू और इसको तीन को ऐड करो थ्री, एक दो तीन। क्या ये मैच कर रहा है? ये नहीं कर रहा है, तो यानी ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है, इसका मतलब ये हमारा करेक्ट आंसर है, राइट। डी को देखते हैं, ये एटलीस्ट वन बाइडेंटेट लिगेंड रख रहा है तो इसका मतलब ये ऑप्टिकली एक्टिव है। ओके गाइज, ये सही है, राइट। तो ये हमारा करेक्ट आंसर नहीं है लेकिन ऑप्टिकली एक्टिव है। अब देखिए बी को देखिए, बी को मैं क्यों बताना चाह रहा था, देखिए एटलीस्ट वन बाइडेंटेट लिगेंड है, ये तो मुझे सही समझ में आ गया कि ये ऑप्टिकली एक्टिव हो सकता है, लेकिन किस केस में हो सकता है? जब ये सिर्फ सिस फॉर्म में हो, राइट। ये ट्रांसफॉर्म में जब होगा तब उस टाइम में तो ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। जैसे आप पिछले क्वेश्चन में देखें, ये वाला जो ये था सेम ही तो क्वेश्चन है ना। अगर आप देखेंगे C O E N two C L two, C O E N two C L two, ये वाला अंदर वाला पार्ट हो गया, ये ट्रांस वाला है और ये सिस में भी है, राइट। नाउ अगर ये ट्रांस में है तो ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा, लेकिन इसमें ये पूछा है कि सिर्फ दे दिया है कि ये किसी भी केस में क्या शो कर सकता है, यस शो कर सकता है, अगर आगे पूछा जाएगा कि जब ये सिस फॉर्म में हो तभी, राइट। ये ऑप्टिकली एक्टिव हो गया सिस फॉर्म में, वैसे एक्सपेक्टेड है ये शो कर सकता है, समझ में आ गया होगा ना। अब देखिए सपोज जैसे ये सीओ है, अगर आपको मैं इसका सिस फॉर्म बताऊं तो कुछ ऐसा बन सकता है, तो ये क्या हो गया आपका सिस फॉर्म हो गया, और जो ट्रांस फॉर्म बनती है वो क्या होगा, ई एन ई एन, ये C L C L opposite पे होंगे, तो ये क्या हो गया ट्रांस हो गया। तो ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ये ऑप्टिकली एक्टिव है, ये सिस है एंड ये ट्रांस है। I hope guys आपको समझ में आ गया होगा, ट्रिक के थ्रू देखिए मैंने डायरेक्ट कर दिया, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the one that will show optical activity is E N ethane one two diamine है, बेसिकली ये आपको बता रहे हैं, और ये हमें पता ही है बाइडेंटेट लिगेंड है, तो ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। अब तक तो नाम दिया हुआ था, इसमें अब डायग्राम दे दिया, अगेन वही गाइस कुछ नहीं है, आपको कुछ नहीं सोचना, ट्रिक बता दिया आपको। देखिए ये किस टाइप का हो गया, एम ए कितने हैं थ्री है, बी कितने हैं थ्री है, M A three B three, ये क्या है एम A two B four type का हो गया। ये कितना टाइप का है, M A two B two और एक ई एन है। ये मैं ऑर्डर में नहीं लिखा है लेकिन समझ में आगे होगा आपको मैं क्या करना चाह रहा हूँ। और ये क्या है, एम ए टू और ई एन टू, लेकिन ये क्या है, ट्रांसफॉर्म है। दिख रहा है आपको, ये ट्रांसफॉर्म है। अब देखिए कितना आसान हो गया। मैंने आपको बताया एक दो तीन चार पाँच छह, इसको ऐड कर दो टू, एक दो तीन चार, इसको ऐड कर दो टू वन वन, इसको ऐड कर दो टू, और इस तीन को ऐड कर देंगे थ्री एक दो तीन। क्या ये थ्री थ्री इनमें कहीं मैच आ रहा है, टू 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 है? नहीं। क्या ये टू फोर इसमें मैच कर रहा है नंबर में, ये थ्री वन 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 होना चाहिए, नहीं शो कर रहा। क्या इसमें मैच कर रहा है टू टू ई एन? अब देखिए एटलीस्ट वन अगर लिगेंड है बाइडेंटेट तो हमारा optical isomerism शो करेगा। तो ये मेरा करेक्ट आंसर हो गया। आपको सोचना ही नहीं है, आंख बंद करके कर लिए, ट्रिक है। इसमें अगर आपको ये दे दिया जाता, जैसे पिछले केस में दिया था कि क्या ये शो कर सकता है, अगर मुझे सिर्फ ये पता है तो मैं कह सकता था यस, अगर ये सिस फॉर्म में है तब शो कर सकता है, लेकिन इसमें डायरेक्ट ट्रांसफॉर्म ही दे दिया आपकी, तो ये नहीं शो करेगा। तो मेरा करेक्ट आंसर हो गया सी। I hope guys आपको ये चीजें समझ में आई होगी, ये ट्रिक समझ में आई होगी। ऐसे ही ज्योमेट्रिकल isomerism पे और दूसरे टाइप के isomerism पे भी एक ट्रिक बना दूंगा मैं। टाइम बचाने के लिए गाइज ये टाइम सेविंग टेक्निक्स हैं, राइट। सो अगर आपको अच्छी लगे गाइज तो लाइक जरूर करें, इससे मुझे पता लगता रहता है कि आपको समझ में आ रहा है वीडियो, और मुझे भी लगता है कि हाँ ये कुछ फायदा हो रहा है बनाने का। So thank you for watching guys, like and subscribe, bye.